राजधानी के जेएससीए स्टेडियम में भारत दक्षिण अफ्रीका सीरीज का दूसरा एक दिवसीय मैच आज खेला जाएगा। इसे लेकर लोगों में काफी उत्साह है। यह सीरीज का दूसरा मैच है। पहला मैच जीतकर दक्षिण अफ्रीका सीरीज में एक शून्य की बढ़त बनाए हुए है। मैच को लेकर जेएससीए स्टेडियम पूरी तरह से तैयार है। सुरक्षा को लेकर पूरे इंतजाम भी किए गए हैं। मैच को देखते हुए कुछ इलाकों में धारा 144 भी लगाई गई है। क्रिकेट मैच को लेकर सुरक्षा व्यवस्था के लिए पुलिस मुख्यालय की तरफ से चार आईपीएस की तैनाती भी रांची में की गई है। सभी आईपीएस को यह जिम्मेदारी दी गई है कि वे रांची के सीनियर एसपी से कोऑर्डिनेट कर सुरक्षा की मॉनिटरिंग करें। स्टेडियम के अंदर और बाहर की सुरक्षा को लेकर कुल उनतीस डीएसपी और 500 पुलिस पदाधिकारी, जिसमें इंस्पेक्टर, दरोगा और जमादार शामिल हैं। इसके अलावा 1500 जवानों की तैनाती स्टेडियम से लेकर मुख्य गेट और स्टेडियम के चारों तरफ की गई है। तो रांची के जेएससीए में भारत दक्षिण अफ्रीका वनडे मुकाबला आज होना है, जिसको लेकर क्रिकेट प्रेमियों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। हालांकि ये भी जानकारी मिल रही है कि मैच के दौरान बारिश भी हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक ने यह अनुमान लगाया है कि मैच के दौरान बारिश भी हो सकती है। तो आज का मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है और इसको लेकर जो है क्रिकेट प्रेमियों में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। तो ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे हमारे सहयोगी संजीव सिन्हा का। न्यूज रूम से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। संजीव, भारत और दक्षिण अफ्रीका का मैच होने वाला है, उसको लेकर लोगों में कितना उत्साह देखने को मिल रहा है?
अनुजा, बता दें कि भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच होने वाले जो आज दूसरा वनडे इंटरनेशनल मैच है, उसको लेकर लोगों के बीच में खासा उत्साह देखा जा रहा है और साथ ही एक अहम मुकाबला है भारत के लिए इस सीरीज में बने रहने के लिए। तो कुल मिलाकर देखना है कि ये मुकाबला आज भारत जीत के इस सीरीज में एक एक की बराबरी पे आएगी या फिर आज यहाँ पे सीरीज का फाइनल हो जाएगा। जहाँ तक बात है कि दोनों टीमों का अभ्यास का, तो कल दोनों टीम ने जमकर आ, आ, मतलब प्रैक्टिस किया और प्रैक्टिस में जम जम के एक दो अपने हुनर को दिखाया। अगर मैं बात कहूँ कि पिछले मैच में इंडिया की टीम ने जिस तरह से चार कैच छोड़े थे, फील्डिंग उनकी बहुत ख़राब थी, तो कल उन्होंने फील्डिंग पे भी बहुत जोर दिया है और करीब घंटे भर ग्राउंड में फील्डिंग पे पूरा जोर लगाया। तो जहाँ तक बात है लोगों के बीच में उत्साह का, तो झारखंड में ये एक साल के बाद ये एक मैच होने जा रहा है, उसको लेके लोगों के बीच में खासा उत्साह है। जहाँ तक मौसम की अगर मैं बात कहूँ कि मौसम तो जो मौसम वैज्ञानिक ने एक पूर्वानुमान किया था कि सेकेंड हाफ में बारिश होने की भी संभावना है, तो कुल मिला के देखना है कि धूप और बारिश के बीच में मौसम धूप और बारिश के बीच में मैच कितना दिलचस्प होता है और ये किसके फेवर में जाता है, ये देखना होगा। जी अनुजा।
बिल्कुल, और मैच को देखते हुए सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं संजीव। इसमें जो पुलिस बल की तैनाती है वो लगभग 1500 की गई है।
जी देखिए, सुरक्षा की पुख्ता इंतजाम है। साढ़े तीन हजार करीब पुलिस बल स्टेडियम और स्टेडियम के अगल बगल में तैनात किए गए हैं। साथ में ट्रैफिक व्यवस्था में भी बदलाव किए गए हैं। कोई भारी वाहन का प्रवेश उस क्षेत्र में वर्जित है और साथ ही हर चौक चौराहे पर ट्रैफिक पुलिस को इंतजाम के लिए रखा गया है कि किसी तरह से जो ट्रैफिक है उसमें कोई किसी तरह से बाधा ना आए। इस तरह से सब कुछ मिला के पुलिस और प्रशासन कमर कस के इस मैच को आयोजन में पूरी तरह से जी जान में जुट गई है।
बिल्कुल संजीव, ये भी जानकारी मिल रही है कि कई क्षेत्रों में धारा 144 भी लागू कर दी गई है।
जी देखिए, आज जो मैच है उसको लेके किसी तरह से कोई प्रोसेशन नहीं निकलना है, चाहे और 144 धारा इसलिए भी लगाई गई कि किसी तरह से कोई नॉनसेंस ना हो, किसी तरह से इसके लिए लेके प्रशासन अपने तरफ से पूरी तरह से तैयारी की है और इसी के एवज में ये एक सौ चौवालीस धारा लगाई गई है। जी।
बिल्कुल संजीव, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए। तो आज का मैच काफी दिलचस्प होने वाला है और क्रिकेट प्रेमियों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। तो ये मैच आज डेढ़ बजे से शुरू हो जाएगा। जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम में ये मैच खेला जाना है। तो भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच ये मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है।